तो Dhananjay Giri जी, तो क्या ये माना जाए कि Rahul Gandhi नेता प्रतिपक्ष के तौर पर अब लगातार सरकार पर, सत्ता पक्ष पर बीस साबित हो रहे हैं? जब पहला भाषण दिया तो छह छह मंत्री आपकी जो टॉप लीडरशिप है उनको उठना पड़ गया था, बीच में टोकना पड़ गया था, और इस बार कल के भाषण में तो एक नए Chakravyuh की ही संरचना कर रहे हैं, महाभारत का जिक्र कर रहे हैं, हिंदुस्तान फंस गया है और छह लोग कंट्रोल कर रहे हैं।
पूजा जी, छुरी चाकू खंजर पेट में भोंकना, पीठ में भोंकना, अराजकता, खूनी बयानों के बिको कल संसद ने देखा, ये मंजर संसद में आया। ये सारी शब्दावलियां पाकिटमारों की दुनिया में विचरण करती हैं। ये पाकिटमार पैदा होती है ऐसी शब्दावली से, पॉलिटिशियन पैदा नहीं होती। मुल्क मन में मुल्क के अगर मूर्त छिपाए जो जिसके हो, ऐसे महामानव मोदी का मुकाबला मवाली ही जैसे शब्दों से नहीं किया जा सकता है। महामानव मोदी का मुकाबला मूल्यों, मुद्दों और मानकों के साथ किया जा सकता है। पुत्र मोही राजनीति से न तो इस राष्ट्र का भला हुआ, न धृतराष्ट्र का भला हुआ। इस धृतराष्ट्रों की वजह से इंद्रप्रस्थ, इंद्रव्यूह और वंशव्यूह, कोई भी Chakravyuh वंशव्यूह की कोख से पैदा हुआ है। Rahul Gandhi को अगर पता नहीं हो तो पता कर लें। और इस पुराणिक पुराणिक व्यवस्था में 36 प्रकार के भी होते थे और Rahul Gandhi से इस देश को ज्ञान लेने की जरूरत नहीं है कि Chakravyuh और पद्मव्यूह, जब जिसको पता ही नहीं ना आता ना पता। congress के खुरदरी इतिहास को अगर वो देखे तो इधर उधर की बात न करे, पुराने पाप धोने के जगह एक नया पाप कर रहे हैं। भाजपा ने 10 वर्षों में अगड़ा पिछड़ा नहीं किया, बल्कि सारी विषमताएं कोई मोदी काल में पैदा नहीं हुए। पिछड़ों और दलितों को पावपोच बनाकर रखने वाली congress को आज दिक्कत हो रही है, क्योंकि एक पिछड़े का बेटा प्रधानमंत्री है। और अगर दिल में दलित की बात होती तो 60 साल तक इस देश में बाबा साहब के दिए गए संविधान को जम्मू कश्मीर में दलितों का आरक्षण नहीं मिला। एएमयू और जामिया मिलिया में दलितों का आरक्षण खत्म हुआ तो कुछ नहीं बोले। और congress की 3 स्टेट में सरकार बनी तो तेलंगाना में आपने दलितों का एक तिहाई कर दिया और एक धर्म विशेष का, मुसलमानों का आपने 33% कोटा बढ़ा दिया, 33% बजट बढ़ा दिया। तो आपके मुल्क में मन में क्या है, ये मुनाफत और मक्कारी इस देश की जनता जानती है। और चित्र के पीछे चरित्र छिपाने का जो चहक रहे थे Rahul Gandhi, वो इस देश की जनता अच्छे तरीके से जानती है। बाबा साहब अंबेडकर चुनाव हारते रहे, कौन ताकत थी उस समय? नेहरू किसके लिए जिम्मेदार थे? फिर उनका सेटलमेंट किया गया, गोदिया में खुद नेहरू हेलीकॉप्टर से गए थे बाबा साहब चुनाव हारने के हराने के लिए। फिर बाबा साहब को इस्तीफा देने के लिए किसने मजबूर किया? आपने काका कालेलकर की रिपोर्ट को ठंडे बस्ते में किसने डाला? मंडल आयोग की सिफारिशों को इंदिरा गांधी ने क्या किया? जब तक congress की सरकार गिरी तब तब ओबीसी के लिए आरक्षण आया, हमारी सरकार थी, हमने उसमें सहयोग किया। उसके बाद इनके पिताजी ने एक घंटा चालीस मिनट तक पिछड़ों के खिलाफ लोग पार्लियामेंट में भाषण दिया Lok Sabha में। कौन नहीं जानता है आपकी आपकी इस हरकतों को आप कितना छुपाना चाहते हैं, क्या पर्दा डालना चाहते हैं? अरे वंश वृक्ष की बेल से, इस बेल से पैदा होकर के बाबूजी हो या बाबा या बाबा जी, मंडल हो या काका, चाचा के सामने किसकी चली? congress को हराने हराने के बाद मंडल कमीशन ही हटा। पिछड़ों और दलितों की भागीदारी के हिसाब से लोहिया कहते रहे पिछड़ा पावे 100 में साठ, सालों तक ये नारा ही चलता रहा और आज पिछड़े का बेटा इस देश का प्रधानमंत्री है।
ठीक है, ठीक है, जो जो सवाल आपने congress पर उठाया वो तो मैं उनके जवाब उनसे लूंगी, लेकिन पिछले दस साल से तो आप ही शासन में है ना। अगर Rahul Gandhi किसानों के लिए कह रहे हैं, क्योंकि वादा तो आपका था ना, दस सालों में आय दोगुनी होगी किसानों की, वादा आपका था हर साल युवाओं को दो करोड़ नौकरी देने का, पूरा नहीं हुआ। जाति जनगणना की बात तो कही गई थी, राजनाथ सिंह ने खुद कहा था 2021 में जनगणना होगी, नहीं की ना आपने, तो सवाल तो खड़े होंगे
पूजा जी, पूजा जी, पूजा, पूजा जी, Pooja ji, let me answer, Pooja ji let me answer. ग्रामीण विकास पर congress का खर्चा था अस्सी हजार एक सौ चौरानवे करोड़, हमारा है दो लाख पैंसठ हजार करोड़। हमने लाख इंफ्रास्ट्रक्चर पर congress का खर्चा था एक लाख इक्यासी हजार करोड़, हमारा है ग्यारह लाख ग्यारह हजार करोड़। कुल बजट उनका था सोलह लाख करोड़, हमारा है अड़तालीस लाख करोड़। और जो बात आप कह रही हैं कि आप जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं और जब पहचान पूछी जा रही है तो पहचान छिपाने वालों के पीछे खड़े हो जा रहे हैं। ये मुनाफत, ये मक्कारी, ये डबल स्टैंडर्ड क्यों? congress का, congress के किए गए,
भाई। उस पहचान वाले, उस पहचान पहचान वाला जो आपने जिक्र किया ना, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया ना, स्टे लगा दिया।
देखिए, लेकिन आप उसके, तब फिर आप उसके अभी भी मामले कोर्ट में जाएंगे। और आपके समय में साठ साल तक आप थे, हुकूमत में थे, आपने आरक्षण का, आपने जनगणना कराई, क्यों नहीं उसको रिलीज किया?
रोहिणी आयोग के, रोहिणी कमीशन आयोग की रिपोर्ट आपने सार्वजनिक नहीं की ना, क्यों नहीं की अब तक?
congress का सिर्फ एक मकसद है। देखिए, जो राहुल, देखिए, जो निर्लज्जता से नरेंद्र को ठिकाना लगाना चाहते हैं आप, एक समय था कि टाटा बिरला की सरकार कही जाती थी, और ये जो जिनकी आप डबल ए कह रहे हैं, अंबानी अडानी कह रहे हैं, इनका ये कोई दो हजार चौदह के पहले ठेला खोमचा नहीं लगाते थे। इन उद्योगपतियों का विकास किसके काल में हुआ? Rahul Gandhi कंफ्यूज है कि फ्यूज है कि डिफ्यूज है, लेकिन जनता के द्वारा रिफ्यूज है। और जिस शब्दावली को कहते हैं ना कि बोलने के लिए बुद्धि की जरूरत,
तो कंफ्यूज तो आप भी दिखते हैं जातिगत जनगणना को।
हमने कहा, हमने कब कंफ्यूजन क्रिएट किया?
बिहार में आपके रहते हुए आपके सरकार में जातिगत जनगणना, भाई आप थे ना कैबिनेट सरकार में आप थे, उसके बावजूद अब आप चाहते हैं नहीं चाहते हैं ये क्लियर नहीं हो पाता।
हमने इस भाई हमने तो कराया बिहार में। अगर आपको जानकारी तो अपनी दुरुस्त कर लीजिए, आपने अपनी जानकारी दुरुस्त कर लीजिए कि जब नीतीश जी और हम साथ में थे, जब हमारे विधायक ज्यादा, हमारे सांसद ज्यादा, हमारे दो दो उप मुख्यमंत्री थे, तब हमने इसको पास किया, तब हमने इसको लागू किया, तब हमने इसको कराया।
बिल्कुल,
और देश में जिसकी जरूरत होगी, साठ साल तक लोहिया कहते रहे पिछड़ा पावे सौ में साठ कहां मिला? आज पिछड़े का बेटा देश का प्रधानमंत्री है।
तो आप कह रहे हैं कि देश को जातिगत जनगणना की जरूरत नहीं है, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अभी जरूरत नहीं है।
पूजा, पूजा जी, जब हम ये, पूजा जी हम ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोल्डन वर्ड दिया, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। congress के तीन राज्यों में सरकार बनी। एक बात बता दो जो पिछड़ों के लिए किया, एक बात बता दो दलितों के लिए किया। हाँ, उन्होंने मुसलमानों के लिए किया, उनको तैंतीस परसेंट, चालीस परसेंट उनके बजट में वृद्धि की है। हाँ, और सी एस टी ओबीसी का बजट गिराया।
तो मैं तो कह रही हूं, मैं उनसे ये सवाल पूछूंगी, आप अपना बताइए ना, BJP का क्या स्टैंड है, आपकी सरकार का क्या स्टैंड है जातिगत जनगणना को लेकर?
मैं इस बात, आप Rahul Gandhi, आप Rahul Gandhi कल बजट पर ही बोलने आए थे।
21 में होनी थी, अब तक नहीं हुई।
Rahul Gandhi, उसके तो कोर्ट में एफिडेविट दिया जा चुका है कि 24 समय पर हो जाएगा, 24-25 का उसका एफिडेविट दिया गया है कि जिस कारण कोरोना काल से नहीं। दूसरी बात, Rahul Gandhi कल बजट पे बोलने आए थे ना, बजट का ब बोला उन्होंने, क्योंकि जितना उनको चमचे चांदी का चम्मच लेकर चमचों के बीच पले बढ़े, उनकी चक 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 में Rahul Gandhi जो समझा देते हैं वो आके बोल देते हैं। बोलने के लिए बुद्धि की जरूरत होती है और चुप रहने के लिए विवेक की, और जब दोनों ना हो।
ठीक है, सारिका सिंह, बोलना बजट पर था, लेकिन जिस तरह से BJP के तमाम नेता, किरेन रिजिजू का भी, भी बयान आप सुन रहे थे, अनाप शनाप बोल के वो चले गए।